कि नमस्कार आप देख रहा है अखाड़ा और आपके साथ मैं हूँ शैलिंड नए साल के पहले दिये अपने इंटर्व्यू में पी-म मोदी ने बड़ा बयान दिया है कि इस बार का चुनाओ जंता बनाम गडबंदन होगा दरसल जिस तरह से पांच राजियों में चुनावी नतीजें आये हैं उसके बाद बीजेपी भले ही बैक फुट पर हो लेकिन प्रधान मंद्री नरेंद मोदी को अपनी योजना और सरकार के विश्वास को लेकर किस तरह से उन्होंने अपनी बात इस पश्च तौर पर रखी उसके बाद ये तस्वीरे बनती नजर आ रही विपक्षी एकता को लेकर समय समय पर सवाल खड़े होते रहे हैं उनका मुद्दा क्या कुछ होगा वक्त को लेकर भी सवाल खड़े होते रहे हैं लेकिन बीजेपी लग का अतार अपने आपको फुल कांफिडेंस में देख रही और शायद जब प्रधान मंतरी नरिद मोदी ने पहली बार इंटरव्यू दिया नए साल पर तो उन्होंने इस बात को पुखता तोर पर रखा कि 2019 का चुनाओ जनता बना महागडबन होगा तो जनता क्या कुछ पाल यही है कि बीजेपी कुछ भी सोचती हो लेकिन क्या जनता वास्तों में सोचती है कि 2019 का जो चुनाओ होगा वो जनता बनाम गडबन्दन होगा तो सबसे पहले पियम मोधिक आपको वो बयान सुनाते हैं और समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर इस तरह का बयान देने के पीछे क्या कुछ उनकी मनशाथी और उनके बयान के क्या कुछ सियासी माईने अब निकाले जा रहे हैं राज को लूटने वाले भी आ रहे हैं और केंद्र को भी लूटने आ रहे हैं तो देश की जनता ताय करेगी कि यह सब लूटने वालों की ताकत इखटी हो रही है उसके साथ जूढना है का नहीं जूढना है और इसलिए जनता वर्सीज गठवंदन होने वाला है मोदी तो जनता जनादन के प्रेम और आशिजवात का प्रतिख्या और कुछ नहीं है पांच साल हो गए महागरवंदन ने देश के सामाजी आर्थि विश्वाण को लेकर के कुछ सोचा हो कुछ कहा हो एक सवर से कहा हो ऐसा हुआ है क्या नहीं हुआ है अभी भी उनके यहाँ से दो-दो सवर निकलते हैं बिन बिन असवर निकलते हैं और आखिर करें इन हो लोग हो के हैं ये खुद क्यों बचाने के लिए मैदान में सहारा ढूंड रहे हैं एक दूसरी को भी हाथ पकड़ो बच जाएंगे तो ये खेल चल रहा है उनका इरादा एक मात्र मोदी है तो तस्वीरें यही बया कर रही है कि अब मिशन 2019 को लेकर बीजेपी ने अपनी तयारी कर लिए अभी तक महा गड़बंदन पर गड़बंदन के सुरूपर भले ही फाइनल तस्वीर साफ न हो पाई हो लेकिन पीम मोदी ने जब बयान दिया है जब उन्होंने गड़बंदन के लिए ही क्या एक मंच तयार किया जा रहा है और जिस तरह से अखबारों में पढ़ा जाता है हर दस पेश पे अलग अलग तस्वीरें सामने आती हैं अलग अलग बयान सामने आते तो गड़बंदन में एक रूपता भी नहीं है ऐसे में देश का विकास का विजन क्या यह तमाम सवाल यहाँ पर प्यम मोदी ने अपने इंटर्विव में उठाएं और सवाल यह भी है कि जिसतरा से कॉन्टेंट होकर प्यम मोदी ने कहा है कि इस बार का चुनाओ 2019 में जब चुनाओ रहा जब लोग सबा का चुनाओ तो मुद्दा यहां पर मोदी नहीं होगा यहाँ पर मुद्दा होगा जनता बनाम महागडबंदन का इसी मुद्दे पर आज की बहास और थमाम महमान हमाई साथ इस्टूडियो में मौजूद है सबसे पहले उनका परचे आपको साथ करा देते हैं हमाई साथ अशोक पांडे हैं प्रवक्ता है माई साथ जग्दे उसिंग्यादों है सब प्रवक्ता है रोहित अगरवाल है प्रवक्ता आरेलडी है और थोड़ी देर में हमाई साथ कुछ महमान और जुड़ेंगे शुरूवात करते हैं अशोक पांडे जी आप से समझने की कोशिश करेंगे पीम मोदी ने बयान दिया है उन्होंने कहा है कि इस बार का चुनाओ जनता बनाम गढध बर्दन होगा आखिर इसके क्या खुछ माईने आप देखते हैं खास तोर पे तब जब अभी पांच राजयों के नतीजे आए है जिसमें गरीब आज अमीर आदमी सोचता है कि हम गरीब क्यों नहीं हुए क्योंकि हमने सबको गरीब तो घर दिया सोचाले दिया आईशमान योजना की अंतरगत पांच लाग का भीमा और उनको गरीब आदमी का इलाज अमीर आदमी की तरह किया तूसाधार पे हमको जाउत में वहेंगी को मारते मारते बचे यह वो लोग साथ में हैं जो एक दूसरे खिलाव लड़ते रहे आज हमारे खिलाफ एक जुठ होके हमें उखारने के बाश कर रहे हैं जाई चार राजेओं की बात वहां जनता ने नकारा नहीं है हम नेक तूनेक लड़े हैं यह बात है कि चुनाव हमार गए नकादा पूरी जनता ने हमें चवाली पर लाके नहीं खड़ा किया है निशी तोर पे आने वाले दिनों में यह चुनाव जनता बना बढ़ी है आपके सहयोगी आप से दूरियां बना रहें तेवर अलग मुद्धों पर अलग तरह के दिखा रह जब चुनाव का वह से तो कहीं कहीं सीटों सवाव पर बाचित होगी लेकि देखिएगा हम लोग एक जूटों के फिर एक जगर लडेंगे विश्वास की वज़एं बता दीजे विश्वास की वज़एं जो कह रहा है कि जंता बना आपको क्या लगता है पूरी देश की ज कर उसे ही चुनाव मोजी मोदी जी नहीं पधान मनती हमारे पतीख हैं लडेगा तो भाती जनता पाटी करता जगदेव सिंग जी आप से समझना चाहेंगे बीजेपी बोल लाई है कि गठ बंधन बनाम जनता का यह चुनाव होगा आप इसे कितना सही मानते हैं और सवाल य हुए यह गरीब होना चाहें किया को घरी बोना चाहता किया कितनी हासपत यहां बैठ करकर बैयान बाजी होती बड़ा देखने लाइक है तुरसरा सवाल यह है मोदी जी की बड़ी प्रसंद्सा कर रहे हैं जहां-जहां सरकारें रहती हैं उप चुनाव को जीते हैं जहां और सुनिए बिहार लेकर के राज थान सारे अबाई चुनाव में अब यह मोदी मैजग खत्म हो गया है मोदी मैजग नहीं है यह फेकू फेल हो गया सारे देश में जनता समझ गई है कि पंदा लाग रुपया कहां चले गए अच्छे दिन कहां चलेगे और नेता जी ने खुद काप बिताने के बात हो सकते हैं और हर जगहां जिते हैं खाली धाली को क्वेट्रों पराने वाला कहां जले गए और कानुन कस्ता हिपी में भश्चों गई है कभी कहते थे आप जंगलाज यह महाजंगल राज आए प्राह संस्ती बाता है अपनाधियों के लिए का एंट है अब प्रणाधियों सरकार है बेइमानों के सरकार है जंतार इनको आइना दिखारा जोने अब बी आखेंपन्द मोधी कुछ उत पर मोधी से ज्यादा लोग पने बहुत बड़े नेता है उससे जादा उत्रमदेद में के अधर नेता है लोग मोधी मालन बात करते हैं जो बराएं ठीक है प्रणाधियों के प्रवक्ता बार्टी के प्रवक्ता वायट कर मोधी मैजिक की चाचा कर रहा थी मोधी मैजिक नहीं था जुम्ले बाजी थी जो आपने देश की जनता को ठगने का काम की आपने देश की जनता से ये वादा किया था और बहुत बड़ी युगाओं को सबना दिखा था कि दो कॉर्ण सलाना रोजिवार देंगे आपने सौ मैटो मैटो सिटी मनाने की बात की थी आपने पंदा लाक आने की बात की थी आप निकाला दन वापस आने की बात की थी इन सारे मुद्धों पर भारतियनता पार्टी और मोदी जी की जो बात थी वो फेक साबित हुए जनता ने उन्हें खारिज किया आज इसी दिए है कि आप मोदी मैजिक की जब आप बात करते हैं तो जब अभी तक नहीं तरह कर पाए हैं और सवाल ये भी है कि चार साल तक आप इन मुद्धों पर कहा थे जो परवान चड़ाने लगे बाकी समय पर कहा थे बाकी समय पर गड़ बंदन क्या आपके सायोगी दल कहा थे हमें साब के बीच में कंफ्रिक्स सामने आए राजनैतिक मु पर किसने कम किया कि चाहिए जनता क्या सोचती है दोजार उनीस में आप किस मुद्धों के साथ जनता के बीच में जाएंगे गडबंदम का सुरुक क्या होगी जनता किसके साथ कड़ी सरकार ने चाल्चा हो रही है सो मेट्रो सिटी कहा है बताना चाहिए दो करण सलाना रोजगार कहा है बताना चाहिए बंदरा लाग रुपे हमारी जेम में कब आएंगे बताना चाहिए काला धन कब आएगा बताना चाहिए और इतना है नहीं आप इतने एहंकारी हो गया है उन्हीं को अपमानित कर रहे ह आप उत्तर प्रदेश की सर्जमी पर एक बड़ी सभा करते हैं और अपने एलाई पार्टनल को एक जगे तक नहीं दे सकते हैं वो बिचारे भीक माग रहे हैं वो कहरे हमें अफ्थान चाहिए आप मुसे बात नहीं कर रहे हैं पार्टी और उनके सहयोगी दोलों के बीच की बात हो सकती है बात चुनाओ की करी और महा गड़बंदर की बात करी अभी तक कोई फाइनल तस्वीर नहीं साफ आप आई है अभी नेता नहीं हो पाया है आपके स्टालिन कहते हैं कि राहूल गांदी को उम्प्रदान मत्री के तौर पर देखते हैं तो अकले स्वाल खड़े कर देते हैं कि 2004 में कटबंदर का नेता कौन था निश्चित तोर पर अटल ब्यारी बाजपई जैसे करिस्माई व्यक्तित के सामने यूपी ए खड़ा था और मुद्धों के अधार पर खड़ा था उनके फेले और के अधार पर खड़ाता तब इस्थितियां बदल चुकी है यह बहुत लगातार चुम्ले लगा चुनौब है ये लाजिघ के लिए पर्दानि मंतरी चीन जनता बिनां कि equivalent कि बात कि बात कि's की बात कि तो शायद वो यही कहना चाह रहें कि अब जंता जाग रही है और यह भारती जंता पार्टी का महागडवन्दन या इसको हराने का काम करेगी क्योंकि भारती जन्ता पार्टी जिस तरीके से जुम्ले बाजी कर रही है जिस तरीके से जुट बोल रही है आपने पूरे इंटर्व्यू में विकास का कहीं पर उनका मुद्दा नहीं सुना होगा अभी तक वो कह रहे थे विकास के नाम पर चुना लड़ा आएगा विकास पुर हो गया ने अब क्या बदलाओ की बात की है ने ने अब जो सवाल कर रहे हैं आपने सुना अभी थोड़ी देपहले इन गड़ बंदन अभी तक कहा था चुनाओ के समय आते ही सब एक जुट होने लगे चुनाओ लड़ने के लिए हम समा सेवा करने के लिए जब चुनाओ आएगा तो आपको महा गडबनने का सुरूप बता दिया जाएगा इतनी जल्दी क्या है अपनी चिंता करें अपने अलाइंस की चिंता करें राजवर इनको पानी पीपी के कोस रहे हैं कि इन्होंने जनता के लिए जनता को ठग लिया है इन्होंने उसका जवाब कब देंगे मोदी जी अनुप्रिया पटेल इनकी सभाव में नहीं जा रही है इनको रिसीव करने तक एरपोर्ट पे नहीं जाती है इसका होगा देखिए कहीं ना कहीं प्रधान मंत्री ने आप 4.5 साल में देखिए मन की बात लगातार करते रहे हैं और जो उन्हों तोर पर एक बात नज़र आई क्योंकि जनता बनाम वो जनता के प्रतिनधी बनने की बात किया है उन्होंने जनता बनाम गडबंधन की उन्होंने बात किया है लेकिन जो देश के बेसिक मुद्धे हैं जवानी पानी किसानी वो पूरी तरह संकट में है और जिस तरह तीर जहान 15 सालों से लगातार सत्ता में थी भारती जंता पार्टी लेकिन मुद्दों को लेकर के मैं ये मानता हूं कि भारती जंता पार्टी का पॉल मैनेजमेंट गट बंधन के पार्टियों के बानिस्बत ज्यादा अच्छा है इसलिए और RSS का जो स्ट्रोंग होल्ड है मध्य प्रदेश 36 गट राजस्थान में बहुत टफ फाइट किया है बीजेपी ने पॉल मैनेजमेंट के बदाल बदालत इन नतीजों के बाद भी इस तरह की बात ही ये किस तरह का संक्या देती है खास्तों से बीजेपी के लिहाज से देखे प्रधान मंत्री ने अपने इंट्र उस लगातार उन्होंने एक के बाद एक सर्जी का स्ट्राइक पर आये सारी चीजे उन्होंने अपनी क्लियर की लेकिन कहीं न कहीं जो देश के सबसे बड़े राज हिंदी हाट लैंड में जैसे जनता बनाम वो जनता के प्रत्रेदी बनते नजर आए जनता बनाम कर रहें सरतपवार साथ चंदरबाबू नाइडू साथ तो कहीं न कहीं 22-24 डलों का जो ग्रैंड एलाइंस देश में बनता नजर आ रहा है बायचैनी जरूर है उसमें कोई दो राय नहीं यह भी एक निकल करके आ रहा है कई सवाल भी खड़े कि उन्होंने वक्त को लेकर सवाल खड़े कि हैं मंसा को लेकर सवाल खड़े कि हैं स्वरूप को लेकर सवाल खड़े कि हैं देखिए भारती राजनेतिक महातो कांग्षा है हैं ममता बनर जी अलग सवाल कर रही है रहूल गांदी का अलग सवाल है अखल में जो पोजीशन है जैसे गैर कांग्रेसवाद के खिलाब भारतिय जनता पार्टी भी सामिल थी जब भारतिय जनता पार्टी ने गैर कांग्रेसवाद का नारा दिया उसमें जनता परिवार के सारे दल थे आप जो जमाना है जो समय हो गैर भाजपावाद का नौन बीजेप जैसे कॉंग्रेस की बात हो रही है कि उत्तर प्रदेश में एस पी एस पी रास्टिय लोग दल से टेक्निकली कॉंग्रेस कुछ टेक्निकल एड्जस्मेंट करेगी या सीधे ग्रैंड एलायंस में जाएगी इस डिपेंड करेगा कि क्या चाहती है लेकिन निश्चित तौर प जाएगा हम मिलके ही चुनाओ लडेंगे मजबूरी था बराबरी पर क्यों आपने जादा सीट हासिल कई थी हैं सम्झोता हम इस तरह का सम्झोता नहीं है तो च्छोटा वाई पिर से आपको आँखेंगी क्षाहर क्षाओ कपले कर रहा है आजी सिंग पता प्राइब आपको पता है राजबर की बता है तो अपने बात करिये ना उनके सवाल तो सुझा लेंगे हमारे देश की जंदा नहीं आदे आपको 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 दिखाई पढ़ा है कांग्रेस अचूप को अचूप माघट बंधन की बात करते हैं अगर प्रधान मंत्री ऐसा कर रहे हैं कि जंता वर्सेस घट बंधन होगी तो इसके पैमाने क्या है आप यह बता दिए अगर चार साल आपने बहतर काम किया था जंता आपके साथ खड़ी हुई थी तो यहार क्यों मिली फिर देखे जो चुनाव 15 साल हमारी सरकार थी कहीं के इंटी के में विशीव का मामला भी था और यूपी में वहर गए आपके चुनाव हर पदेश क्यों जित गई इस पर तो चाचा नहीं हो रही है हम चाट पर रहे हैं आपके पास यह कंडिडेट नहीं गोवा के अंदर आपके पास सारी जेगे आपके सांव में बहुंन के से सहाथ तो कंगरेस के सांद करता है करते हैं कभी चंद बाबू नाइडे मुकाबला करेंगे 2019 में गडबंधन का स्वरूप तैं होता है common minimum program के बाद कैवान मोधी का विरोध ही है आपका मुद्धा बस मोधी का विरोध नहीं मोधी की नीतियों का विरोध है उनके एहंकार का विरोध है यह विरोत पहले क्यों नहीं था यही सवाल तो पीम मोधी भी खड़े कर रहा है अब जब चुनाओं का वक्त आ रहा तब आप एक मंच पर आ रहा है आपने देश के नौजवानों से बड़ी जुम्लेवाजी की थी आपने कहा था कि हम दो आपने कौन से मुद्धे उठा दि आप थ्यान दीजिए अधिकतर पार्टियां किसानों के साथ खड़े थी हम हिसाब चाहते थे कि आप गोलियां नहीं उनकी हावाज सुनिए आप देगी उत्तर बारफ से लेके तच्छिर मारत तक हो जा पूरा से लेके पच्छिर में हमने मदद की किसानों के साथ कौन खड़ा है इन मुद्दों के खिलाब से आज बहुत बड़ा बुद्दा जो भासी जनता पार्टी का किराम लला हम आएंगे मंदिर भाही बनाएंगे तारीक नहीं बताएंगे आज तो कह दिया ना कि हम मंदिर भी नहीं बनाएंगे अब करेंगे आज बनाएंगे आज दो किराम जीता करती है और सीटा जी की बात आप करेंगे आपके मुद्दा को ने बनाता है ये पी जो लाते हैं हर्मान थेगे दारेंगे इंदो हम थेगे दारेंगे आपके मंदिर करते हैं अब करते हैं अब बनाएंगे और आप तो अश्की इंपोर्ट में हम नहीं थाही नहीं नहीं लोग है अपने जन्यों पहिंके घूम राएंगे इस सर्मनाग बात कुछ हो सकती है विकास के नाम पर फिर आएंगे आप जिस तरह की बासा बोलते हैं हर्मान जी की चाहती बताते हैं तब तो विकास की बात नहीं होती तब परसनल अटेक्स होने लगते हैं तो आप राम हनुमान म अपने बैयान में विकास की बात करेंगे विकास की बात होगी विजन की बात होगी यह मुद्दों पर चुनावला जाएगा अभी सुरूप भी नहींता है ऐसे में मोदी के बैयान के क्या कुछ माइन है इसी मोदी पर बहस जारी रहेगी लेकिन फिलाल यहाँ पर रुके छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के उस पार भी बहस जारी है तो साल के पहले दिन नहीं विपक्षी एक्ता पर कई सवाल खड़े कर दी है जब यह मोदी ने अपने बयान में कहा कि चुनाओ इस बार 2019 में जंता बना गड़ बंदन होंगे और सवाल यह भी है कि विपक्षी एक्ता का सुरूप क्या होगा कौन कौन से दल उसमें शामिल होंगे मुद्दे क्या कुछ होंगे सुरूप क्या होंगे विजन क्या होंगे और किन चेहरों के साथ चुनाओ लड़ा जाएगा इसी मुद्दे पर बहस जा रही है रुक करे सब्सक्राइब संहुत 봤 ज़रूरत है गडवंदन को बीजेपी को सत्ता से हटाने के लिए कभी साथ पसंद आता कभी साथ ना पसंद हो जाता यह सवाल है और इन चार सालों में तो यह काईबार हुआ हूँ आप बता रहा हूं कहा हूं अब जो रासी पार्टी है दो ही है बीजेपी है और कांग्रेस कांग्रेस को भी चाहिए कि सब को साल लेख चले है जहां जिसकी देना चाहिए मैं कांग्रेस कई कि नहीं कर रहे हैं कांग्रेस प्रवाली था हमने प्रयास कि किसी तरह से सपा बस्पा गुडवना से समझवता हो जाए क्या पढ़ना हमाई आपके सामने हैं अब इनको बला जीट करना प्रग्राशी पार्टी यह हैं गर बीजेपी हटाना है तो अब यहां हमारे यहां प्रवास करेंगे पहले समझवता क करते हैं तो उनको विश्वास ज्यादा है राष्ट्य पार्टी यह राष्ट्य पार्टी को सब को साली चलना चाहिए और नहीं करेंगे तो आज की सिती है आज जो हाला है सपा बस्पा यहां काफी है और बीजेपी को धूल चड़ाने के लिए क्यूंकि सांदेश का अपन करना चाहिए और नहीं करना चाहिए तो दोनों हास ताली प्रते खास नहीं बस्ती है अपको चुनाओ लड़ना है कि हमारे हमारे पपूजी है पास हो गए हैं यह तो लोग जंता नकार रही बीजेपी को और फेकू जरूर फेलो गए हैं यह सारे देश की जवाब आखिर स पार्टी और एंडिये के घडबंदर की हो रहे हैं अब अपनी बात करिए यूपी मस्तबा बस आपको कि ना रहे क्यों करें देखिए सलेंजी बस्तबा यहां तक आरूप लगा रहे कि कॉंग्रेस जिससे समझावता करती उसके पीट में चुदा घुब देती हैं अब पूरे इंडोस्तान में बद्धों की आधार पर चुनाओने जा रहा है एक तरफ जंता कड़ी है एक तरफ बार्टी अंडिये का बिरोध है मुद्धा क्या जुम्लेवाजी विरोध है उसका बिरोध है जो आपने देश के नौजवानों से वादा किया आवान से अब पूरी कोशिस है कि हम उत्तर प्रदेश बेवी अपने पार्ट्र जो लाइक मांडेट पार्टी है उनके साथ मिलकर चुनाओर हो रहा हमारी कोशिस है अभी बहुत बहुत सुरुआत है आने वाले समय पे आपको तमाम चीज़े खुलकर सामने आएगे लेकिन वाज़े, देखे, म्कि मुद्धा क्या है, मुद्धा यह है कि आज बड़ती बेरोजकारी, लोज़वानों से हुई वादा-किलाफी, किसानों से हुई वादा-किलाफी, बड़ती मयगाई, काला धन, प्रश्टा-चास, इन मुद्धों पर चुना होने जा रहा, इन सारे मुद्दों पर बाती अंताबाटी और इंडिये के सरकार फेल हुई है। आदमी क्ता इनाज कराने की तरह उस्तांATT करें। बताई एस बादमी की आवाज बनने का प्रयास किया है कोई बताई बताईंस आप दो जार उनी से मैं से स्टाइervices दोства प्रया संस्त अच्छानّ वाये है पताएंगे तो पास नहीं हो पा रहे ना दिक्कत यह कहां एक राय बन पा रही है ने एक राय क्यों नहीं बन पा रही है नहीं पर रही है जुम्ले बादी गगां पर रही है कि अपने किसानों से दोका किया आप रही है जंग है और हम उसको आप क्यों नहीं बूलते हैं ठीक है प्रईतर दोगा देख रहे हैं यूपी में 2019 में और पर तब जब पीमोदी यह कहते हो कि 2019 का चुनाओ जंता बनाम गडबंदन है चलेंजी मैंने अभी आपको कहा था कि भारती अंता पाटी खुद एक महागरवधन का सुरूप है और भारती अंता पाटी उनकी शक्ती हो सकती है उसके नहीं होना चाहिए हर जगे खुल के सही होगी दल इनका विरोध कर रहा है इनकी गलत नीतियों का विरोध कर रहा है तो इसमें इनको मिर्ची क्यों लग रही है मुझे नहीं समझ में आता है भारती अंता पाटी से अगर देश और प्रदेश नहीं समल रहा है तो इनको स्ताह इस्तिफा दे देना चाहिए चार साल तक मुदी जी सिर्फ मन की बात सुनाते रहे और कल हमने देखा उनका इंटर्व्यू मन की बात पार्ट टू था जो भी मुधी विरोधी जो बी समान विचार धारा के डल हैं हम उनके साथ हैं क्योंकी भारती अंता पाटी जिस तरीके से किसानों के साथ अत्याचार किया है जुमलेबाजी किये इन्होंने कहा था 14 दिन केंदर हम गंदा किसानों बुक्तान कर देगे कादम उठाया ने के खार B Burjana means कि सानों के नाम द्रसक्तिाना ईजएंट रियर घृर कर लें किसानों का बागी है आज भी आप कर्जा माफी पे जो बात करते एक रुपए से लेके पचास रुपए तक आपने नहीं और उसके बाद किसानों को कैसे आप मनाएंगे असोग पार्णे जी संसमाज को कैसे मनाएंगे असोग जी को बहुत बहुत कि आप नौजवानों किसानों के बाल घुमेंगे जब्कि आप आपको अगर सर्माफी है तो जनता ने जवाब भी दे दिया है चारा जोग नतीजे आपने देख लिया किस ने किस तरह के वादे किये तो और किस तरह के नतीजे आप राममंदिर पर बताइए ना संसमाज ने आपके लिए जमीन पर काम किया आपको सत्ता दिलाई और आप यहां पर समय बनाएंगे पतारिक नहीं बताएंगे कैसे आप कुछे जनता आपके सब्सक्राइब करते हैं तो आप मजबूर सरकार हैं आप मजबूर सरकार थोड़े हैं सब्सक्राइब करते हैं और मोदी कहते में बड़े लोग था प्रिवार के सत्तर लोग खा गए पुरे प्रदेश को उस पर ध्यान नहीं है कि यह सब्सक्राइब करते हैं कि जनता बनाम गटबंधन का मुकाबला होगा तो कौन सी ग्राउंड रियल्टी कौन सी स्टेटस रिपोर्ट है जो बीजेपी के अंदर यह कांफिडेंस बर रही है नतीजे आ चुके हैं सामने सयोगी किनारा काट रहे हैं आकर इस महौल की वज़ा क्या है देखे परधान मंतरी जी ने जो बयान दिया है जनता बनाम महागडबंधन का सबसे बड़ी चीज है जैसे भारतिये जनता पार्टी के फोल्ड में खुद ही 44-45 दल है एक सबसे बड़ी चीज और टीडीपी पीडीपी और कुसवाह साब और राजभर साब और प्रिया पटेल सब का सब देखी रहे हैं आप तो जो उधर की इस्तती बन रही है और दूसरी जो सबसे बड़ी चीज है तीन राज़ियों के नतीजों के बाद कहीं न कहीं ये तो तय है कि मुद्दों से कहीं न कहीं बटका हुआ है और लोक राज लोक लाज से चलता है सबसे बड़ी चीज ये है और तो कहीं न कहीं मुद्दों से बटका हुआ है दूसरी चीज यह है जिस तरह आप 545 परलेमेंट में देखें कि करीब अभी उत्तर प्रदेश का पिक्चर साफ नहीं लिए लेकिन बिहार का पिक्चर साफ हो चुका है महारास्टरा का पिक्चर साफ हो चुका है तो जो महागडबंधन के मुद्दे पर लगातार चुनोती बहुत जोड़दार चुनोती है इसको गंभीरता से सीट वाइज आपने अलेजिस करी है तो जिस तरह अलाइंस वहा हुआ है उसमें एक मुकेसानी की भी पार्टी आ गई एक ग्रैंड अलाइंस बिहार में आप महारास्टरा में देखिए NCP इसके अलामा प्रकास अम्बेटकर साब के पार्टी और भी समाजवादी पार्टी भी उसमें बार बार कहतें की जन्ता बराम गड़ बना नोगा चुनो में आना पड़े क्योंकि चुनोती बड़ी है और चुनोती के साथ देखिए कहीं न कहीं सक्रिफाइस पुलिटिकल सक्रिफाइस करना पड़ेगा कॉंग्रेस और ऐसा नहीं कि समाजवादी पार्टी सिर्फ बात करे कि मुस्लिम ओट के लिए सेकुलर रोट के लिए बात करे ग्राउंड लेवल पे आपको बैठना पड़ेगा क्योंकि चुनोती तगड़ी है और जिस हाथी से आप भिड़ने जा रहे हैं उसके लिए आपके पास कारगर और ठोस रननीत होनी चाहिए तभी मामला बन पाएगा अभी कांग्रेश के पास ठोस कारगर नीती नहीं है जिसकी वज़ा से वक्षी एक्टाब इसवाल है अभी जो आज की पिक्चर बन रही है अमेठी में राहूल गांधी जिस तरह जा रहे है कांग्रेश कार करताओं का जिस तरह से मनोबल बढ़ा हुआ है और प्रयोक साला है मेठी तो पूरी असी पार्लेमेंट पे और यस्पी ब्यस्पी के जो मैंने कहा कि असी ही खेत है तो आएसे बहुत सीधे अकलेस यादो या मायवती जी प्रदीप सिंग जी जवाब दीजी आखिर क्यों यहाँ पर असफलता भी तक हाथ लग रहे है क्यों आप तमाम दलों के नाराज़गी दूर नहीं कर पार बार बार ऐसे समीकन सामने आ रहे है असफलता नहीं आप देखें लगाता लोगों से बात रहे है आप यह देखिए जो इनका सबसे स्वभावी कलाई पार्टनर था टीडीपी पीडीपी सारे लोग हमारे साथ आ रहे हैं लगातार इनको विसीव से ना आखे तरे रहे है अकाली दल्बीन से बात नहीं कर रहा है नितीश कुमार और बोसं बैग्जानिक पासवान जीद आज हैं और कल तक नहीं रहेंगे इस बात की अभी गारंटी नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर कम से कम एक दर्जन से ज्यादा सांसर कांग्रेस के काराले के बाहर खड़े में किस समय वह हमारे हमारे दर्वाजे के अंदर हों कि इसकी गारंटी नहीं है द्रटों के नित्जियों प्रत काला बिल्कुल मुक्त्र करते हो प्रसाल करें महों कैसा है किस के पक्षब में और एक अगर यह कन्सवान परिभ वेगत् जनता बनाम गड़ बंदन होगा तो इनी चुनोतियों से बिजेपी को निपटना होगा सवाल यहाँ पर विपख्षी एकता को लेकर भी है विपख्ष के सामने भी इन चुनाओं में से पहले वो उन से किस तरह से निपटते है और जनता किसके साथ कड़ी होती है और गड़ बंदन क्या कुछ यहां पर करता है यह सारी चीज़े देखने वाली होंगे लेकिन फिलाल आज की बहस में इतना ही दीजे अजाज़त मुस्कार